Hello everyone, welcome to my channel code story with Mike. तो आज अपने Greedy Playlist के आ, का वीडियो नंबर ट्वेंटी करने जा रहे हैं, ठीक है। Leetcode number one seven nine three hard marked है, बट एक्चुअली मैं काफ़ी ईजी बना दूंगा इसको। explanation बहुत ही बेसिक तरीके से होगा, ठीक है। और हम ये भी समझेंगे कि क्यों ये Greedy का प्रॉब्लम है और क्यों Greedy काम कर रहा है। ये दोनों सबसे ज़रूरी क्वेश्चन होता है। और जनरली Greedy Problem बहुत दिमाग ख़राब करने वाले होते हैं, बट हम लोग कोशिश करेंगे कि इसको सिंपल से सिंपल तरीके से बना सकें, ठीक है। क्वेश्चन का नाम है maximum score of a good subarray, ठीक है। देखो सब अरे होता है तो मुझे मेरे टेंशन आधी दूर हो जाती है, क्योंकि सब सीक्वेंस ज़्यादा टेंशन वाला होता है। सब सीक्वेंस में क्या होता है कि किसी आप इंडेक्स को ले भी सकते हो, नहीं भी ले सकते हो, तो डी पी वी पी के बारे में मैं सोचने लग जाता हूँ। बट ये सब अरे है तो मुझे थोड़ा सा, थोड़ी सी राहत मिलती है मुझे, ठीक है। तो देखते हैं, AMAZON ने पूछा है इस क्वेश्चन को। क्वेश्चन is good actually में, ठीक है। तो ये क्वेश्चन इंटरव्यू में आने लायक ज़रूर से है। क्वेश्चन का नाम है maximum score of a good subarray. तो you are given an array of integer nums, आपको एक इंटीजर अरे दे रखा है और के नाम का इंटीजर दे रखा है, ठीक है। आपको ये बोल रहा है कि एक, एक सब अरे का स्कोर कैसे निकालते हैं वो बता दिया है। मान लेते हैं आई से जे तक का एक सब अरे है, उसका स्कोर निकालना आपको सिखा दिया गया है कि उनमें से जो मिनिमम एलिमेंट है और उस सब अरे का जो लेंथ है J minus I plus one, उसको मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है। और a good subarray is a subarray where I is less than equal to K less than equal to J. जो के इंटीजर दे रखा है ना वो उस, उस सब अरे के बीच में आएगा, आना चाहिए, ठीक है। तो सब अरे का स्कोर निकालना सिखा दिया और subarray good subarray कब कहलाएगा वो भी सिखा दिया। तो आपको ना मैक्सिमम पॉसिबल स्कोर निकालना है गुड सब अरे का, ठीक है। एज सिंपल है, तो क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अभी एग्जाम्पल को देखो, यहाँ पर इसका आंसर पंद्रह क्यों है वो समझते हैं। देखो मेरे पास तो बहुत सारे सब अरेज हैं यहाँ पर, एक तो ये सब अरे है, एक ये सब अरे, बहुत सारे सब अरे हैं, है ना। ये भी एक सब अरे हो गया, ये भी एक सब अरे हो गया, ये भी एक सब अरे हो गया। ये वाला सब अरे वैलिड है क्या, देखते हैं, zero one two three four five. क्या ये सब अरे वैलिड है? वन फोर थ्री नहीं, क्योंकि इंडेक्स नंबर थ्री इसमें नहीं आ रहा है। हमें कुछ भी हो इंडेक्स नंबर थ्री को लेना ही पड़ेगा। या तो मैं सिर्फ इसी को ले लूँ, ये एक सब अरे हो गया, या तो मैं इसके अराउंड सब अरे बनाऊँ, या तो ये, या तो ये, या तो ये, या तो फिर ये, बहुत सारे सब अरे बन जाएंगे, बट उसमें इंडेक्स नंबर थ्री आना चाहिए, कुछ भी हो जाए, ठीक है। तो सबसे पहले तो मैंने सोचा कि हो सकता है पूरा का पूरा सब अरे आंसर हो मेरा, बट देखा जाए तो इस पूरे में मिनिमम वन है ना। देखो मिनिमम एलिमेंट वन है, मिनिमम एलिमेंट निकाल लिया, मल्टीप्लाइड बाई सब अरे का लेंथ। लेंथ क्या है इसका देखो तो पाँच है, नहीं छः है, तो वन इंटू सिक्स सिक्स आ गया। बट आंसर पंद्रह कैसे है वो देखो, ये बोल रहा है ना कि ये वाला सब अरे बेस्ट है, देखो इसका मिनिमम थ्री है, मिनिमम एलिमेंट थ्री है ना इन सब में से, और मल्टीप्लाई करो लेंथ से, पाँच है, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। इससे बढ़िया आंसर आपको नहीं मिल पाएगा, ठीक है। अब आप देख लो, ट्राई करके देख लो। जैसे मान लेते हैं आप सोच रहे हो कि सिंस मुझे मिनिमम निकालना है तो क्यों ना बड़े बड़े एलिमेंट को ही सब अरे में लेते हैं, तो देख लेते हैं, इसको ले लेते हैं। इसमें देख रहे हो मिनिमम जो है वो चार है, एक बड़ा मिनिमम मिला मुझे। लास्ट टाइम जब इसको लिया था यहाँ पर मिनिमम मुझे थ्री मिला था। अगर इसको ले लो तो मिनिमम देखो चार मिल गया। इसको मल्टीप्लाई करते हैं लेंथ से, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, नहीं बड़ा आंसर नहीं मिल पा रहा है, ठीक है। तो ये बेस्ट आंसर है। अब देखते हैं यार इसको अप्रोच में कैसे लेंगे, क्या intuition होगा, क्या थॉट प्रोसेस होगा, ठीक है, और क्यों वो Greedy है, वो सब समझते हैं। तो देखो मैं आपको अपना थॉट प्रोसेस बताता हूँ, ये एग्जाम्पल पर ध्यान दो। मुझे ये तो पता है कि मुझे इंडेक्स थ्री को रखना ही रखना है, कुछ भी हो जाए, ठीक है, इंडेक्स थ्री को रखना ही रखना है। तो इंडेक्स थ्री से चलो मैंने स्टार्ट कर लिया। इसके बाद मैं डिसीजन ले सकता हूँ कि मैं इसको इंक्लूड करूँ, पहला डिसीजन कि थ्री कॉमा सेवन को इंक्लूड करूँ, इंडेक्स नंबर टू और थ्री हो गया। दूसरा डिसीजन क्या है कि मैं किसी को इंक्लूड ना करूँ, सेवन को ही रहने दूँ। तीसरा डिसीजन क्या है कि मैं राइट साइड को इंक्लूड करूँ। चौथा डिसीजन क्या है कि ये तीनों का तीनों इंक्लूड कर लूँ, थ्री सेवन फोर, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। तो आप इसको अलग से सॉल्व कर सकते हो रिकर्शन कॉल करके, ठीक है, ये तो एक एकमात्र सोल्यूशन हो गया। इसको अलग से कॉल कर सकते हो रिकर्शन कॉल करके सॉल्व कर सकते हो, मतलब मैं बोल रहा हूँ राइट एलिमेंट को लेके आगे बढ़ गए, ठीक है, रिकर्शन चला दोगे। और एक ये तरीका हो गया कि आप लेफ्ट साइड भी बढ़े और राइट साइड भी बढ़े, ठीक है। बट रिकर्शन मैंने सोचा कि क्यों ही जाऊँ, क्योंकि मुझे सब अरे निकालना है तो मैं इटरेटिव तरीके से भी सॉल्व कर सकता हूँ इसको, ठीक है। तो अब देखते हैं, तो मैंने सोचा चलो ठीक है, एक बात तो क्लियर हो गई कि भाई सेवन तो रहेगा ही रहेगा, तो मैं यहाँ खड़ा हूँ अभी मान लेते हैं, ठीक है। अब मेरे पास यही डिसीजन लेना है ना कि मैं लेफ़्ट वाले को लूँ या राइट वाले को लूँ या दोनों को लूँ, ठीक है। तो एक काम करते हैं, आप खुद सोचो, जैसे मान लेते हैं आप यहाँ खड़े हो, आपको लेफ़्ट जाना या राइट जाना वो आपको नहीं पता अभी, ठीक है। तो पहले आपने देखा कि राइट साइड में कौन सा एलिमेंट है आपका, फोर है, और लेफ़्ट साइड में एलिमेंट कौन है आपका, थ्री है। तो यहाँ पर ध्यान दो, अगर आपने फोर को लिया तो आपका सब अरे क्या बनेगा, सेवन कॉमा फोर। तो इसका आंसर देखो क्या आएगा, मिनिमम कौन है, फोर है, लेंथ क्या है, टू है, एट। और अगर आपने लेफ़्ट वाले को लिया होता थ्री को, तो मेरा सब अरे होता थ्री कॉमा सेवन। इसका आंसर क्या आता, मिनिमम है मेरा थ्री और लेंथ का लेंथ क्या है, दो है, तो थ्री टू ज़ा सिक्स आता। बेटर आंसर कौन है, एट है। तो ऑब्वियस सी बात है आप किधर मूव करना चाहोगे, राइट साइड मूव करना चाहोगे, है ना, फोर की तरफ। तो मैं क्या बोल रहा हूँ, फिर से देखो यहाँ पर स्टार्ट करते हैं कि मैं अगर ऑब्वियसली मैं स्टार्ट यहाँ से करूँगा, राइट, ये मेरा स्टार्टिंग है।
लेफ्ट साइड आई पॉइंटर को भेजूंगा, राइट साइड जे पॉइंटर को भेजूंगा। और यही से क्यों स्टार्ट किया, क्योंकि इधर से स्टार्ट करने से मेरे पास एक फ़ायदा है कि मैं हर बार ये इंश्योर कर लूँगा कि मेरा केथ इंडेक्स तो मेरे सब अरे में हो ही हो। केथ इंडेक्स ये है, है ना, तो ये टेंशन मेरा ख़त्म हो जाएगा कि के इंडेक्स मेरा सब अरे में होना चाहिए, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। अब मुझे लेफ्ट जाना है या राइट जाना है वो मैं किस बेसिस पर ले रहा हूँ, देखो तो जो बड़ा एलिमेंट है, देखो यहाँ पर ध्यान दो, मैंने फोर को लिया और यहाँ पर थ्री को लिया, तो फोर वाला बेटर है क्योंकि जो मिनिमम, जो करंट मिनिमम एलिमेंट है फोर, वो बड़ा है करंट मिनिमम थ्री से, ठीक है। तो इसीलिए मैंने क्या किया, फोर के तरफ चला गया, ठीक है। अभी तो ये तो हो गया Greedy, इसीलिए तो मैं बोल रहा हूँ ना, क्यों Greedy है ये, वाई Greedy, because जहाँ पर एलिमेंट बड़ा दिख रहा है, ग्रेटर एलिमेंट है ना, ग्रेटर एलिमेंट की तरफ मैं मूव कर रहा हूँ, right, that is why it is greedy. But अब बहुत लोग क्वेश्चन ये करेंगे कि क्या गारंटी है कि यही मेरा बेस्ट आंसर देगा, उस पर भी आएंगे, ठीक है। बट पहले देख लेते हैं ना कि अगर मैं इस अप्रोच से चलूँ तो मेरा क्या आंसर आता है, ठीक है। तो चलो ठीक है, अभी आई कॉमा जे यहाँ पर है, करंट मेरा कौन सा, करंट मिनिमम एलिमेंट मेरा क्या है देखो तो सेवन है, और क्या, और करंट मेरा रिजल्ट क्या है वो देखो, यही मेरा सब अरे है, ठीक है। तो इसका क्या हो जाएगा, मिनिमम एलिमेंट सेवन है और इसका लेंथ वन है, तो सेवन वन द सेवन, तो करंट मेरा रिजल्ट है सेवन, ठीक है। अब मैं ये आई माइनस वन के तरफ जाऊँ या जे प्लस वन के तरफ जाऊँ, वही मुझे देखना है। तो आई माइनस वन और जे प्लस वन में बड़ा कौन है, फोर है, तो तो मैं जे के तरफ जाऊँगा, ठीक है। तो मैं अब जे के तरफ गया, तो जे के तरफ जब गया हूँ तो देख लेता हूँ करंट मिनिमम एलिमेंट याद है मेरा सेवन था, तो क्या अभी फोर उससे भी छोटा है, यस, तो करंट मिनिमम मेरा अपडेट हो जाएगा, सेवन हटा के मैंने फोर कर दिया, ठीक है। तो अब मैं इसका स्कोर निकालता हूँ, तो मिनिमम एलिमेंट फोर है और four into J minus I plus one, ऐसे ही निकालने बोला था क्वेश्चन में, ठीक है, फोर टू ज़ा एट, ठीक है। तो अब मेरा आंसर एट आया जो कि बेटर है, सेवन से बड़ा है, तो एट मेरा आंसर आ गया, ठीक है। अब देखते हैं, अब मैं किधर एक्सपैंड करूँ, आई को लेफ्ट ले जाऊँ या जे को राइट ले जाऊँ, देख लेते हैं। आई माइनस वन में थ्री है, जे प्लस वन में फाइव है, ऑब्वियस सी बात है जो बड़ा एलिमेंट है उधर ही जाऊँगा, ठीक है। Greedy जा रहा हूँ इसीलिए मैं बोल रहा हूँ ये Greedy इसीलिए है क्योंकि मैं बड़े एलिमेंट की तरफ जा रहा हूँ, लेकिन क्या गारंटी कि बार बार वही काम करेगा वो भी मैं आपको दिखा दूंगा, थोड़ा वेट करो अभी। तो मैं इधर ले गया इसको जे को, ठीक है। तो क्या करंट एलिमेंट मेरा अपडेट हुआ, minimum sorry current minimum element नहीं, क्योंकि फाइव जो है वो तो फोर से बड़ा है ना, तो मिनिमम एलिमेंट अभी तक मेरा वही है, बस मेरा लेंथ इंक्रीज हो गया, तो स्कोर अभी बढ़िया मिल सकता है। देखो कैसे, अभी मेरा सब अरे ये है, तो उसका मिनिमम एलिमेंट कौन है, चार है, और लेंथ क्या है वो देखो, लेंथ है J minus I plus one that is three, बारह, बेटर आंसर मिल गया। तो करंट स्कोर को मैंने अपडेट करके, रिजल्ट को अपडेट करके बारह कर दिया, ठीक है, ओके। अब जे तो राइट साइड जा ही नहीं सकता क्योंकि आउट ऑफ बाउंड हो जाएगा, तो ऑब्वियस सी बात है आई को लेफ्ट जाना पड़ेगा, ठीक है।
तो आई, आई को लेफ्ट ले गया। ओके, आ, तो देखते हैं आईथ इंडेक्स पर कौन सा एलिमेंट है। मैं ऐसे वेरिएबल पे असाइन कर दिया करूँगा हर बार। लेफ्ट वैल्यू मेरा क्या है, थ्री है, लेफ्ट वैल्यू है मेरा थ्री, और जे याद करो आगे नहीं बढ़ पाया था, है ना, तो आउट ऑफ बाउंड हो जाता, तो मैं राइट वैल्यू पता है किसको ले लूँगा, ज़ीरो ले लूँगा, ठीक है, क्योंकि जे तो आगे बढ़ ही नहीं पाया, तो मैं ज़ीरो मान लिया। ज़ीरो इसलिए माना क्योंकि देखो ले, आ, जो न, न, जो नम्स में जो वैल्यूज़ होंगे ना वो हमेशा पॉजिटिव इंटीजर्स होंगे, ठीक है, तो ज़ीरो ले लिया। अब देखो दोनों में से बड़ा कौन है, बड़ा है दोनों में से थ्री, ठीक है, तो ऑब्वियसली मैं मतलब इसी को चूज़ करूँगा आईथ वाले को, और मुझे आइडियली आई वाले को ही चूज़ करना चाहिए क्योंकि जे आउट ऑफ बाउंड हो रहा है। तो मैं राइट वैल्यू को, राइट वैल्यू को ज़ीरो मान लिया, ठीक है। तो ठीक है, अभी मेरा सब अरे क्या हो गया, ये हो गया। इसमें मिनिमम देखो अब अपडेट करना पड़ेगा, मिनिमम हो गया है थ्री, ठीक है, मिनिमम है मेरा थ्री, और लेंथ क्या है, J minus I plus one, ठीक है, यानी कि चार। लेंथ अब प्रोडक्ट आ गया बारह, रिजल्ट मेरा ऑलरेडी बारह है, तो कुछ बेटर आंसर नहीं मिला है, तो मैं अपडेट नहीं करूँगा, ठीक है। अब आई को लेफ्ट भेजूँ या जे को राइट भेजूँ, जे को राइट तो भेज नहीं सकता, तो राइट वैल्यू ज़ीरो रख लेता हूँ। आई को लेफ्ट भेज सकता हूँ, तो आई को लेफ्ट भेज दिया, ठीक है, आई को लेफ्ट भेज दिया ना हमने, और जब लेफ्ट भेज दिया तो लेफ्ट में वैल्यू क्या है देखो तो चार है, ठीक है। तो अब देखते हैं कि कौन है भाई छोटा है इसमें, सॉरी इसमें बड़ा कौन है, आई बड़ा है, ठीक है। तो आई जब बड़ा है तो देखो आई यहाँ पर आ गया है, ओके, और करंट मिनिमम मेरा अभी तक थ्री का थ्री ही है, है ना, इस सबरे पे ध्यान दो, करंट मिनिमम अभी भी थ्री है तो थ्री है, मल्टीप्लाई करते हैं लेंथ से, पाँच हो जाएगा, तीन पाँच पंद्रह हो गया, बेटर आंसर मिलेगा। तो मैंने करंट एरे को अपडेट कर दिया, ठीक है। अब देखते हैं आई को लेफ्ट साइड मूव करना सही रहेगा या राइट साइड, या जे को राइट साइड। देखो जे को राइट साइड तो मूव नहीं कर सकते, तो राइट वैल्यू ज़ीरो रख लो। आई को लेफ्ट साइड मूव कर सकते हैं, ठीक है। तो आई का लेफ्ट वैल्यू क्या है देखो तो आई माइनस वन में कौन सा वैल्यू वन है, दोनों में से बड़ा कौन है, लेफ्ट वैल्यू बड़ा है, तो इसीलिए आई को लेफ्ट साइड मूव कर दिया, ठीक है। तो ऑब्वियस बात है आई को, सिंस I को लेफ्ट साइड मूव किया है, क्योंकि क्यों, क्योंकि देखो लेफ्ट वैल्यू वन वो बड़ा था ना, ओके। तो अब देखो लेफ्ट वैल्यू वन जो बड़ा था, क्या वो करंट मिनिमम से भी छोटा है? यस। तो देखो मैंने अपडेट कर दिया करंट मिनिमम को, इस सब अरे में सबसे छोटा वैल्यू वन ही है, ओके। अब इस सब अरे का स्कोर निकालते हैं, वन है मिनिमम एलिमेंट, मल्टीप्लाई करते हैं लेंथ से, लेंथ है सिक्स, वन सिक्स सिक्स आ गया, रिजल्ट मेरा पंद्रह है, तो छः तो छोटा ही है, तो इसको अपडेट नहीं करूँगा, ठीक है। इसके बाद देखते हैं आई जे को किधर बढ़ा सकते हैं, राइट साइड नहीं बढ़ा सकते हैं कि जे आउट ऑफ बाउंड है, आई भी आउट ऑफ बाउंड हो जाएगा, लेफ्ट साइड मूव करेंगे। तो अब मेरा फॉर लूप या वाइल लूप जो भी मैं लिखूंगा वो ब्रेक कर जाएगा, ठीक है। तो मेरा वाइल लूप कब तक चला, जब तक आई जो है ग्रेटर देन, अ, ज़ीरो था, या फिर जे जो है मेरा less than N minus one तक, ठीक है, जैसे ही देखो आई जो है ज़ीरो के बराबर हो गया एंड एंड जे भी, तो देखो ये आई ज़ीरो के बराबर हो गया तो ये तो फॉल्स हो गया, ठीक है, और जे भी देखो एन माइनस वन से के इक्वल हो गया है, मतलब less than N minus one होना चाहिए था, लेकिन देखो equal to N minus one हो गया, तो ये भी फॉल्स हो जाएगा। तब जाके हमारा वाइल लूप ब्रेक होगा। याद है, देखो यहाँ पर जब आई था तो देखो इस वक्त आई तो ग्रेटर देन ज़ीरो है तो ट्रू हो गया, हो गया होगा, लेकिन जे जो है वो माइनस एन माइनस वन के बराबर हो गया, ये फॉल्स रहा होगा। तो ट्रू और फॉल्स क्या होता है, ट्रू होता है, तो वाइल लूप के अंदर घुसेंगे क्योंकि ऑब्वियस है ना इतने एलिमेंट्स बचे हुए हैं अभी यहाँ पर, ठीक है, इसीलिए और ऑपरेटर लगाया है कि जब तक दोनों आउट ऑफ बाउंड नहीं हो जाए तब तक मैं इस वाइल लूप को चलाता रहूँगा। दैट्स वाई यहाँ पर और ऑपरेटर है, ठीक है, ये तो समझ में आ गया होगा आपको। ओके, तो देखा जाए तो अगर मैं इस तरीके से चलूँ तो देखो मेरा आंसर करेक्ट आ रहा है, आंसर मेरा पंद्रह निकला लास्ट में, ठीक है। बट अब समझते हैं why, why it is working, ठीक है, मतलब कि केथ इंडेक्स ये था ना, याद करो स्टार्टिंग में आई यहाँ पर था, जे यहाँ पर था, तो आई मतलब अगर नम्स ऑफ आई जो है, sorry nums of I minus one मतलब लेफ्ट वाला जो एलिमेंट है अगर वो ग्रेटर देन है नम्स ऑफ राइट वाले एलिमेंट से, ठीक है, तो मैं लेफ्ट जाऊंगा, गो लेफ्ट, ठीक है, और अगर ऐसा नहीं है तो गो राइट, मतलब जिधर बड़ा एलिमेंट है उधर ही जाएंगे, ठीक है। मैं यही जानना चाह रहा हूँ कि ये क्यों काम कर रहा है, वाई इट इज़ वर्किंग. सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यही होता है Greedy में कि क्यों काम कर रहा है तुम्हारा अप्रोच। ये तो मैं समझ गया, ऑब्वियस सी बात है कि जहाँ बड़ा एलिमेंट है उधर जा रहे हो, है ना, तो देखो यहाँ पर बेटर आंसर मिल रहा है, but why it is working, why it will always work, वो समझने की कोशिश करते हैं। तो देखो एग्जाम्पल को मैंने थोड़ा छोटा किया ताकि मैं आपको वाई समझा सकूँ, वाई इट इज़ वर्किंग, ठीक है। देखो स्टार्टिंग में तो ऑब्वियस है मैंने बोला था कि आई और जे से मैं यहाँ स्टार्ट करूँगा, ठीक है, क्यों, ताकि मैं ये इंश्योर कर सकूँ कि के जो है वो आई और जे के बीच में ही रहे, ठीक है। चलो ये टेंशन दूर कर लिया। बट अब देखो याद करो मैंने बोला था ना कि मैं आई माइनस वन यानी कि थ्री और जे प्लस वन यानी कि फोर, दोनों में से जो बड़ा होगा उधर मूव करूँगा। तो यहाँ पर बड़ा फोर था तो मैं जे को यहाँ मूव कर दिया था। बट मान के चल लो आपको लग रहा है कि नहीं ऑप्टिमल आंसर नहीं मिलेगा राइट साइड मूव करने पे, आपको लग रहा है कि चलो लेफ्ट साइड ही मूव करके देखते हैं ऑप्टिमल आता है कि नहीं, तो आप लेफ्ट मूव करके मान के चलते हैं, तो जे ये रहा होगा और आई रहा होगा, मतलब आप कह रहे हो कि थ्री कॉमा सेवन ही जाना बेटर रहेगा मेरे लिए, ठीक है। अब देखो इसका आंसर निकालते हैं, थ्री इंटू टू सिक्स होगा, थ्री मेरा मिनिमम एलिमेंट है, लेंथ टू है। बट एक चीज़ ध्यान दो, आपने फोर को क्यों इग्नोर किया, क्यों ही इग्नोर किया? अभी देखो, अब इसी सब अरे में देखो थ्री कॉमा सेवन वाले सब अरे में ही ध्यान देना, फोर को ही इंक्लूड, फोर को इंक्लूड कर दोगे तो क्या प्रॉब्लम हो जाएगी, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। देखो कैसे, क्योंकि थ्री कॉमा सेवन है ना, अभी देखो फोर को इंक्लूड कर दिया, ठीक है। अब ध्यान दो, मिनिमम अभी भी थ्री ही है, कोई फर्क ही नहीं पड़ा, ठीक है। मल्टीप्लाइड बाई लेंथ बढ़ गया उल्टा, हमारा आंसर और बेटर हो गया, यानी कि ये आपका ऑप्टिमल आंसर था ही नहीं, ठीक है। और आपका मिनिमम अपडेट ही नहीं हुआ, मिनिमम तो वही रहा, तो फोर को आप क्यों नहीं इंक्लूड करोगे भाई, आपको करना चाहिए फोर को इंक्लूड, ठीक है। और मल्टीप्लाई करने पे देखो बेटर आंसर मिल गया, तो मेरा आंसर ऑब्वियसली ये नाइन होगा, ठीक है, सिक्स तो छोटा आंसर है, ठीक है। तो मैं आपको बोल रहा हूँ कि आपको फ़र्क ही नहीं पड़ेगा ना कि आप आई को छोटे आंसर की तरफ इधर ले जाओ, क्योंकि अगर ये बड़ा एलिमेंट है तो डेफिनेटली हर बार ये होगा ही आपके सब अरे में, ये ऑप्टिमल आंसर नहीं होगा, आपका ऑप्टिमल आंसर ये होगा। क्यों? क्योंकि देखो जैसे ही आपने बड़े वाले एलिमेंट को स्किप कर दिया तो मिनिमम एलिमेंट आप ये रहा होगा, क्योंकि ऑब्वियस है थ्री और फोर में थ्री छोटा था, आप थ्री की तरफ चल गए, तो आपने जो इसका आंसर निकाला, ठीक है, उसमें मिनिमम एलिमेंट थ्री है, बट आप इसको भी इंक्लूड करोगे ना तो फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि मिनिमम एलिमेंट अभी भी थ्री ही होगा ना, उल्टा और बेटर हो जाएगा, आपका लेंथ बड़ा हो जाएगा, और लेंथ बड़ा होगा तो J minus I plus one that is length वो बड़ा होगा, तो मल्टीप्लाई होके वो बड़ा आंसर देगा आपको। यानी कि देखा जाए तो इम्पॉसिबल है कि आपने यहाँ पर आई है यहाँ पर जे है, इम्पॉसिबल है कि आपने छोटे वाले को इंक्लूड किया और अभी इस बड़े वाले को इंक्लूड ना करो, आपको करना ही पड़ेगा तभी आपको ऑप्टिमल आंसर आएगा, क्योंकि ये बड़ा एलिमेंट है, इस थ्री से बड़ा था तभी आपने स्किप कर दिया इसको। आपने बोला नहीं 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 बड़े वाले की तरफ नहीं जाएंगे, आपने स्किप कर दिया इसको, लेकिन ये बड़ा एलिमेंट को अगर आप डालोगे, ठीक है, तभी ऑप्टिमल आंसर मिलेगा। इम्पॉसिबल है कि आप इसको स्किप मार सको, आपको बेस्ट आंसर इसको इंक्लूड करके ही मिल रहा है, देखो फोर बड़ा है, ठीक है। तो, तो और क्या करना है, बस ब्लाइंडली जहाँ पर जो आपको बड़ा एलिमेंट दिखता है उधर मूव कर जाओ, ठीक है। ब्लाइंडली जो आपको बड़ा एलिमेंट मिल रहा है, यहाँ पर थे आई कॉमा जे, बड़ा एलिमेंट फोर मिला तो चलो फोर की तरफ चल गए, जे मिल गया, ठीक है। अब देखो यहाँ पर अभी आपका सेवन कॉमा फोर है, ठीक है, इसका आंसर देखो क्या होगा, फोर इंटू टू होगा, आंसर आया एट, ठीक है। अब जे तो आगे बढ़ नहीं सकता तो आई को पीछे करोगे ही करोगे, ठीक है। अब देखते हैं मिनिमम अब अपडेट हो गया, मिनिमम हो गया थ्री, ठीक है, थ्री मल्टीप्लाइड बाई लेंथ हो गया थ्री, नाइन, बेटर आंसर मिल गया, ठीक है। यानी कि आप जो सोच रहे थे ना कि नहीं मैक्स की तरफ ना जाके मैं लेफ्ट मिनिमम की तरफ ही जाऊंगा, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, मिनिमम एलिमेंट है और ये, ये छोटा एलिमेंट है, थ्री जो है फोर से छोटा है, तो आप इसको लिखो या इसको लिखो, मिनिमम तो थ्री का थ्री ही रहेगा ना, उल्टा आपका लेंथ बढ़ जा रहा है अगर आप इस फोर को भी इंक्लूड कर लेते तो, ठीक है। दैट ये एक तरह का कॉन्ट्राडिक्शन से मैंने प्रूव किया है कि क्यों हमारा सोल्यूशन काम करेगा। कॉन्ट्राडिक्शन क्या है कि आप, मैं बोला राइट साइड जाओ क्योंकि राइट साइड बड़ा है, मैं वहाँ ना जाके लेफ्ट साइड गया, ठीक है, ये हो गया कंट्राडिक्शन से मैंने प्रूव कर दिया कि क्यों आपका सोल्यूशन काम कर रहा है और काम करेगा हर बार। ठीक है, यहाँ तक क्लियर हो गया। अगर आपको कन्फ्यूजन है तो दोबारा इसको, इस पार्ट को ज़रूर से देखना दोबारा, क्योंकि Greedy प्रॉब्लम्स में ये वाई बड़ा इंपॉर्टेंट होता है कि क्यों काम कर रहा है। ठीक है, तो देखा जाए तो कोड भी हमारा बहुत सिंपल है, अब तो बहुत सिंपल हो गया है ना। जो हमने स्टोरी सुनी अभी ऊपर से, उसको स्टोरी से कोड कन्वर्ट करने में बहुत ईजी नहीं हो जाएगा। एक आई पॉइंटर था, उसको भी मैंने के से ही स्टार्ट किया था, जे को भी के से ही स्टार्ट किया था। मेरा करंट मिनिमम एलिमेंट भी वही होगा, अ, जो केथ इंडेक्स पर है। ठीक है, तो ऑब्वियस सी बात है मेरा रिजल्ट भी अभी सिर्फ वही होगा, क्योंकि अभी मैं मेरा सब अरे वही है बस जो केथ इंडेक्स पर है। तो रिजल्ट क्या होगा, नम्स ऑफ के। ठीक है, अब मैंने क्या बोल दिया आपको कि तब तक चलेंगे जब तक आई जो है ग्रेटर देन ज़ीरो होगा या फिर जे जो है less than n minus one होगा। ठीक है, देखो ग्रेटर देन ज़ीरो तक ही क्यों चला रहा है, क्योंकि याद करो आई माइनस वन वाला एलिमेंट चेक करते थे हम लोग, लेफ्ट वाला एलिमेंट वो होता था। तो अगर ज़ीरो के बराबर हो गया तो I minus one out of bound हो जाएगा। सिमिलरली जे प्लस वन भी आउट ऑफ बाउंड हो जाएगा अगर वो एन माइनस वन के बराबर हो गया तो। इसीलिए less than n minus one and greater than zero. ठीक है, तो मैंने आपको बोला था ना कि पहले लेफ्ट वैल्यू निकाल लेते हैं। तो लेफ्ट वैल्यू मेरा क्या होगा वो सोचो। अगर आई जो है, ठीक है, अगर आई ग्रेटर देन ज़ीरो हो गया, सॉरी मतलब आई अगर ग्रेटर देन ज़ीरो है, चलो ठीक है, इसका मतलब क्या हुआ, ठीक है हम, अ, nums of I minus one निकाल सकते हैं। और अगर ग्रेटर देन ज़ीरो नहीं है मतलब इक्वल टू ज़ीरो हो गया होगा, ठीक है, या तो उससे छोटा हो गया होगा, तो भाई मैंने क्या बोला, ब्लाइंडली ज़ीरो ले लेंगे क्योंकि आउट ऑफ बाउंड है ना अब तो वो। इसी तरह मैंने क्या बोला, राइट वैल्यू क्या ले लेंगे, अगर जे मेरा less than n minus one है मतलब सही है, ठीक है, मतलब मैं nums of J plus one कर सकता हूँ, आउट ऑफ बाउंड नहीं होगा, और अगर ऐसा नहीं तो ज़ीरो ले लेंगे। ठीक है, अब देखो मैंने आपको क्या बोला था कि अगर लेफ्ट वैल्यू मेरा बड़ा निकला राइट वैल्यू से, ठीक है, अगर लेफ्ट वैल्यू बड़ा निकला मेरे राइट वैल्यू से, तो मैंने आपको क्या बोला था कि मैं लेफ्ट साइड जाऊंगा, ठीक है, और लेफ्ट साइड जाएंगे तो आई पॉइंटर माइनस माइनस करेंगे, ठीक है, लेफ्ट गया मैं, और क-, मिनिमम एलिमेंट को अपडेट कर लेंगे, यानी कि करंटली जो मिनिमम एलिमेंट है, minimum of current minimum element, या फिर अभी मैं जिस आईथ इंडेक्स पर गया हूँ अभी जस्ट, क्या वो है मेरा मिनिमम, दोनों में से जो मिनिमम होगा वो मैं अपडेट कर लूँगा। ठीक है, और अगर लेफ्ट वैल्यू राइट वैल्यू से बड़ा नहीं है तो राइट साइड जाएंगे, और क्या, जे प्लस प्लस, ठीक है, और करंट मिनिमम को अपडेट कर लेंगे, minimum of current minimum comma nums of J, जहाँ पर मैं अभी गया हूँ। अब ये मैंने निकाल लिया कि आई कहाँ पर है और जे कहाँ पर है, और करंट मिनिमम एलिमेंट भी मुझे पता है, तो मैं रिजल्ट आराम से नहीं निकाल सकता। Result is equal to maximum of करंटली जो रिजल्ट की वैल्यू है, और करंट अब स्कोर कैसे निकालते थे, currently minimum element into length J minus I plus one. As simple as that. जैसे ही वाइल लूप से मैं बाहर निकलूंगा मैं रिटर्न रिजल्ट कर दूंगा। देख रहे हो कितना सिंपल था, और देखा जाए तो अमेजिंगली ये ओ ऑफ एन सोल्यूशन में हमने सॉल्व कर दिया इसको, ठीक है। इसीलिए Greedy में ना अपने इंस्टिंक्ट को एक बार ट्राई किया करो कि आपका मन जो कह रहा है वो ट्राई करके देखो। एक्चुअली में मुझसे भी ये तुक्के से ही बना था कि मैंने देखा अरे भाई ठीक है, जो बड़ा एलिमेंट उसी की तरफ जाऊंगा क्योंकि बड़ा एलिमेंट से अच्छा आंसर मिल रहा था, ठीक है। उसके बाद मैंने समझने की कोशिश की कि भाई क्यों ये काम कर रहा है, तो फिर मैंने पता है क्या किया, छोटे एलिमेंट की तरफ चला गया कॉन्ट्रडिक्शन प्रूफ करने के लिए। फिर पता चला कि अच्छा नहीं, छोटे एलिमेंट को लेंगे तो बाद में फोर आएगा ही आएगा क्योंकि मेरा लेंथ बढ़ रहा है, ऑब्वियस सी बात है, तो मैं इंक्लूड करूंगा ही राइट वाले एलिमेंट को। तो भाई आ, इससे अच्छा यही है कि तुम राइट वाले एलिमेंट को इंक्लूड करते चलो, जो बड़ा है, राइट या लेफ्ट जो भी बड़ा है उसको इंक्लूड करते चलो, ठीक है। तो जल्दी से कोड करते हैं और इसको फिनिश करते हैं। तो चलो जल्दी से इसको कोड करते हैं। देखो इसको बनाने के और भी बहुत सारे अप्रोचेज हैं, मोनोटोनिक स्टैक इन सब को, बट उनके जब मैं कंसेप्ट्स पढ़ाऊंगा ना तो ज़्यादा अच्छे से आप सॉल्व कर पाओगे, इसीलिए मैंने अभी ब्लाइंडली उन सोल्यूशन से नहीं समझाया आपको, ठीक है। और तो सबसे ज़्यादा इंट्यूटिव जो मुझे लगा वो Greedy लगा, इसीलिए मैंने Greedy से आपको समझाया है, ठीक है। उन अप्रोचेस से भी, डिफरेंट अप्रोचेस से भी हम आएंगे, ठीक है, very soon. N is equal to nums dot size कर दिया, int I is equal to K से स्टार्ट किया, int J is equal to भी के से स्टार्ट किया, इंट मेरा करंट मिनिमम एलिमेंट भी नम्स ऑफ के ही होगा क्योंकि स्टार्टिंग में मैं के पर ही खड़ा हूँ, ठीक है। और मैं तो मेरा रिजल्ट भी क्या होगा, नम्स ऑफ के के बराबर होगा, ठीक है। अब देखो मैंने बोल दिया था कि आई मेरा कब तक चलेगा, ग्रेटर देन जीरो या फिर जे जो है less than N minus one, और ये और ऑपरेटर मैंने क्यों लगाया वो भी मैंने आपको बता दिया था, ठीक है। तो पहले तो लेफ्ट वैल्यू चेक कर लेते हैं क्या सीन है उसका। अगर आई ग्रेटर देन ज़ीरो है, ग्रेटर देन ज़ीरो है तो ठीक है लेफ्ट वैल्यू निकाल सकते हैं nums of I minus one, और अगर ऐसा नहीं है तो ज़ीरो लिख लेते हैं, ठीक है। सिमिलरली राइट वैल्यू निकाल लेते हैं, अगर जे जो है less than N minus one है तो simply nums of J plus one कर लेंगे, और ऐसा नहीं है तो ज़ीरो असाइन कर देंगे, ठीक है। अगर जो लेफ्ट वैल्यू है वो लेस देन है राइट वैल्यू से, ठीक है, मतलब राइट वाला वैल्यू बड़ा है, तो मैंने क्या बोला था कि जे प्लस प्लस मतलब राइट में मूव करूँगा, जहाँ बड़ा एलिमेंट है उधर ही जाना है आपको, ठीक है। जे प्लस प्लस कर लिया और करंट मिनिमम एलिमेंट देख लेते हैं कि अभी जो जेथ एलिमेंट नया मिला है क्या वो मेरा ज़्यादा छोटा एलिमेंट है, ठीक है। तो मिनिमम ऑफ करंट मिनिमम जो था ऑलरेडी, या फिर नम्स ऑफ जे जो नया एलिमेंट अभी आया है, और अगर ऐसा नहीं है तो लेफ्ट साइड मूव करो, ठीक है। Current minimum is equal to minimum of current minimum nums of I, क्योंकि अभी तक अभी मैं आईथ एलिमेंट के पास चला गया हूँ लेफ्ट साइड जाकर, ठीक है। तो result is equal to score निकाल लो, मैक्सिमम ऑफ रिजल्ट। स्कोर कैसे निकालते थे, मिनिमम एलिमेंट into j minus i plus one. ठीक है, अब लास्ट में रिटर्न रिजल्ट कर दो। डायरेक्टली सबमिट करते हैं। Hopefully we should be able to pass all the test cases. तो कोई भी डाउट होता है raise in the comment section, I try to help you out. See you guys in the next video. Thank you.